नमस्काय दर्चको हिंदुधर में कई पशुपक्षियों को शुप माना जाता है इन में से सबसे ज़ादा महत्व गाए माता को दिया गया है हिंदू में गाए को माता का दरज़ा प्राप्थ है क्योंकि वह थे हमें दूद देती है और गाए की पूजा और सेवा को भी हिंदु धर में बहुत ही जादा महत दिया गया है क्योंकि ऐसी मान्यता है कि गाए में 33 करोड देवी देवताओं का निवास होता है इसके अगर आप गाए की पूजा या सेवा करते हैं तो सारे देवी देवताओं को आप प्रसन कर सकते हैं शास्त्र में गाए की सेवा और पूजा से जुड़े कई नियम बताए गए हैं जिन में से कुछ बेहती प्रश्लिक है गाए को गुड रोटी खिलाना भी इनी नियमों में से एक है ऐसा करते हुए आपने कई लोगों को देखा होगा मगर क्या आप जानते हैं कि गाए को गुड रोटी खिलाने के बहुत सारे फाइदे हैं और इसी बारे में आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ हिंदु धर में गाय को पवित्र माना गया है गाय भगान श्री कृष्ण को भी अतिप्रिय है अगर कोई निस्वार्थ भाव से गाय की सेवा करता है तो उसे हर तरह से जीवन में सुख मिलता है वैसे तो गाय को नियमित दिन के अनुसार आपको अलग-अलग चीज़े खाने के लिए देनी चाहिए लेकिन यदि आप ग्रह शांती या जीवन में आरे समस्याओ को कम करना चाहते हैं तो आपको नियमित गाय को रसोई में बनी पहली रोटी खिलानी चाहिए ये रोटी यहू के आटे की होनी चाहिए अगर आपकी कुंडली में मंगल ग्रह कमजोर है तो गाय को रोटी के साथ गुड़ भी दे कुंडली में चंदमा कमजोर है तो आपको गाय को रोटी और पानी दोनों अरपित करना चाहिए राहो की माधशा को कम करने के लिए काली दाल के साथ गाय को रोटी खाने के लिए दे शनी ग्रह को शान्त करने के लिए आप हर शनिवार गाई को घी लगी रोटी के साथ पालक खाने को दें केतू ग्रह को मचबूत करने के लिए सफे तिल और गेहू के आर्टे की रोटी गाई को खिलाएं अब जानते हैं आर्थिक समस्याओ के समधान के लिए अगर आप बहुत समय से आर्थिक समस्याओ का सामना कर रहे हैं और आपको इन परेशानियों से बाहर निकलने का रास्ता नहीं मिल रहा तो आपको नियमित गाई के पैर चुकर अपने दिन की शुरुवात करने चाहिए इस दिना केवल आपके मन को शान्ती मिलेगी बलकि अपनी समस्याओ का हल करने का रास्ता भी मिलेगा अपने काम के लिए घर से निकलते वक्त यदि आपको गाई की आवाज सुनाई दे जाए तो वह दिन आपके लिए बहुत ही शुप होता है खास दोर पर अगर आपको नोकरी में तरक्की की आस है तो गाई की अवाज आपके लिए शुप साबित हो सकती है वास्तु दोश दूर करने के लिए घर से वास्तु दोश दूर करने के लिए आपको सुभा शाम न्यमित रूप से भगवान के मंदिर में गाए के घी का दीपक जलाना होगा ऐसा करने से घर पवित्र होता है और हर तरह का वास्तु दोश भी दूर होता है अगला और अंति मुपाय घर में सकरातमक उर्जा के लिए यदि घर में सकरातमक उर्जा चाहते हैं और आप चाहते हैं कि परिवार के सदस्यों के मध्या प्रेים भी बना रहे तो ऐसे में अगर आपको महसूस होता है कि घर में कोई नकरात्मक पूर्जा मोजूद है तो उसे दूर करने के लिए आपको अपने घर में गाएं के साथ श्री कृष्ण की तस्वीर लगानी चाहिए ऐसा करने से घर का माहूल सकरात्मक होता है तो दर्शु को इन में से आप कोन सा उपाय करने वाले हैं कॉमेंट बॉक्स में बताना ना भूले और जोतिश ते जुड़े हर उपाय के लिए अभी सब्सक्राइब करें हमारा चैनल